नमस्कार दोस्तों, मैं तपन कुमार झा आप सभी का बहुत स्वागत करता हूँ हमारी टेंथ वीडियो के अंदर, टेन डे के अंदर बात कर रहे हैं हम लोग आज vtp के कुछ कमांड्स के बारे में बात करनी है। पिछली क्लास में हमने समझा था vtp क्या होता है, कैसे एक हैकर्स को हैकर से बचाने के लिए हम इसको यूज़ करते हैं और जो वीलैन का कंट्रोल है वो कैसे हमारे पास रखें। आज बात करना है प्रैक्टिकल पार्ट के बारे में। अगर आपने पिछली वीडियो नहीं देखी तो मैं हाईली रिकमेंड करूँगा आपको डे नंबर नाइन जो हमने vtp बनाया था जरूर देखना। तो मैं थियोरेटिकली मैंने समझाया vtp होता क्या है, कैसे ये वर्क करता है। अब आज बात जो करने वाले हैं वो क्या है हमारा कि कैसे ये कॉन्फ़िगर होता है। तो पहले मैं जाता हूँ हमारे स्विच के ऊपर। स्विच के पास जाने के बाद मैं सी एल आई ओपन करता हूँ, कमांड लाइन इंटरफेस इसका, और यहाँ पे जाके पहले मैं एक वीलैन बना देता हूँ आपके सामने। तो मैं ई एन करा मैंने, ई एन करके कॉन्फिग टी करा मैंने, और फिर यहाँ पे जाता हूँ मैं वीलैन और मैं टेन करता हूँ, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे वीलैन टेन कर दिया, एक सेकेंड, ठीक है। तो मैंने वीलैन टेन कर दिया, एंटर मारता हूँ यहाँ पे मैं और नेम डालता हूँ सेल्स, ठीक है। एग्जैक्ट एक बार मैं चेक करता हूँ do show VLAN, तो मैं चेक करता हूँ यहाँ पे तो दिख रहा होगा मैंने यहाँ पे वीलैन टेन बना दिया, ठीक है। सेम अगर मैं यहाँ पे जाता हूँ, अभी मैं चेक करता हूँ कि क्या वीलैन मेरा यहाँ पे आया है नहीं आया, तो ये पता चल जाएगी मुझे कि अभी कोई मेरे जो वीलैन है वो ब्रॉडकास्ट हो रहे हैं नहीं हो रहे। तो मैं यहाँ पे ई एन करता हूँ, कॉन्फिग टी करता हूँ, उसके बाद फिर मैं यहाँ करता हूँ वीलैन टेन, ठीक है। पहले मैं दिखा देता हूँ आपको कि ये बन रहा है नहीं बन रहा, do show VLAN. तो अगर आप देखेंगे यहाँ पे तो यहाँ पे अभी कोई भी वीलैन क्रिएटेड नहीं है, नज़र आ रहा होगा कुछ नहीं क्रिएटेड है यहाँ पे। अब मैं जाता हूँ यहाँ पे, सॉरी, यहाँ पे जाते हैं, सी लाई को ओपन करते हैं, नीचे आते हैं अपन और फिर टाइप करता हूँ वीलैन टेन और फिर नेम सेल्स, ठीक है। Do show VLAN करता हूँ मैं, तो अगर आप देखेंगे यहाँ पे कि मेरे पास यहाँ पे टेन बन गया। अब क्या बार बार मुझे बनाना पड़ेगा? नहीं, अब मुझे करना पड़ेगा यहाँ पे vtp configure। तो vtp configure करने के लिए जो कमांड्स है मैं दिखाता हूँ आपको स्क्रीन के ऊपर, ताकि आपको पता चल जाए कौन से कमांड है, कैसे ये वर्क करते हैं, ठीक है। तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे मैंने कमांड दे रखे हैं आपके। तो पहले मुझे करना पड़ेगा vtp mode server। तो मुझे पहले इस पर्टिकुलर सिस्टम को मैं एक को बना रहा हूँ सर्वर और एक को बनाऊँ क्लाइंट। तो यहाँ पे गया मैं, इसको बनाता हूँ मैं, एक सेकेंड, इसको बनाता हूँ मैं सर्वर, इसको बनाता हूँ मैं क्लाइंट, ठीक है। तो क्लाइंट, मैं नहीं चाहता कि क्लाइंट जो है ना वो वीलैन क्रिएट कर सके, तो उसके लिए मुझे उसको रेस्ट्रिक्ट करना पड़ेगा vtp के थ्रू। अब मैं आता हूँ सर्वर पे गया मैं, इसको करता हूँ मैं, ठीक है, एग्जिट मारते हैं हम लोग। इसके अलावा vtp एक बार चेक कर लेते हैं, यहाँ पे कमांड है नहीं, बिल्कुल है। अब vtp में आपको चार चीज़ें चेक करनी है, ठीक है ना। पहले अपन को मोड सेट करना है, तो मोड कर देता हूँ मैं इसका। मोड में कौन कौन से, क्लाइंट, सर्वर, ट्रांसपेरेंट, तीन मोड होते हैं। तीसरा मोड बताऊंगा बाद में आपको, पहले अपन समझते हैं क्लाइंट सर्वर को। तो मैंने सर्वर बना दिया, इसको सर्वर बना दिया, इसको परमिशन। बाय डिफॉल्ट हमारा जो डिवाइस होता है ना वो ऑलरेडी सर्वर मोड में होता है, इसकी वजह से वीलैन हम बना पाते हैं हमारे सिस्टम्स के ऊपर, ठीक है। तो वो अपन यहाँ पे कर दिया। तो vtp अभी जब अपन ने सर्वर मोड करा तो उसने बोला कि device mode already VTP server, तो मतलब कि ऑलरेडी आप सर्वर के अंदर हो, आप क्यों करना चाह रहे हो। पर हाँ, दूसरे वाले में जब मैं क्लाइंट करूँगा तो वहाँ पे मेरे को दिक्कत नहीं होगी। अब मैंने कर दिया, अब मैं करता हूँ vtp। अब ये करने के बाद मुझे करना है कि मुझे यहाँ पे डोमेन सेट करना है, दिखाता हूँ मैं कमांड्स के अंदर। तो एक बार मैंने ये सेट कर दिया, VTP का मोड सर्वर मैंने सेट कर दिया, मुझे डोमेन सेट करना है। डोमेन बेसिकली इसको अलाउ करेगा कि वो स्पेसिफिक सारे स्विचेस के ऊपर ब्रॉडकास्ट ना करे वीलेन को, स्पेसिफिक जिन जिन सिस्टम्स जिन जिन स्विचेस के अंदर ये डोमेन कॉन्फ़िगर है उन्हीं पे करे। तो अब डोमेन आप कुछ भी ले सकते हैं। यहाँ पे जाता हूँ मैं VTP डोमेन लेता हूँ मैं। डोमेन लेने के बाद अब यहाँ पे मुझे डोमेन का नाम देना है, तो मैंने कर दिया A S D dot O R G, ठीक है ना, एंटर मार दिया। तो मैंने क्या कर दिया, यहाँ पे नल था पहले, मतलब ब्लैंक वैल्यू कुछ नहीं था वहाँ पे, उससे इसने कन्वर्ट कर दिया उसको A S D dot O R G. तो अब जिन जिन स्विचेस के अंदर A S D dot O R G होगा as a domain V T P का, उसी में ये ब्रॉडकास्ट करेगा अपने वीलेन की, वीलेन की डेटाबेस, ठीक है। अब ये हो गया हमारा। अब उसके बाद क्या है कि यहाँ पे VTP अब सेट करना मुझे पासवर्ड। अब पासवर्ड आप कुछ भी डाल सकते हैं यहाँ पे, तो मैंने यहाँ पे डाल दिया वन टू थ्री फोर, ठीक है, एग्जाम्पल ले रहा हूँ मैं, एंटर करता हूँ। तो अब मैंने करा इसका VTP का मतलब देखा यहाँ पे setting device VLAN database password two one two three four, जो वीलेन का डेटाबेस का पासवर्ड है वो मैंने one two three four set कर दिया, जिसकी वजह से अब अगर ये ब्रॉडकास्ट करेगा तो ये उन्हीं को कर पाएगा ब्रॉडकास्ट जिनके पास ये पासवर्ड भी रजिस्टर होगा। तो ये तीन चीज़ें जो है अपन ने यहाँ पे सेट कर दी है। अब एक बार आप है ना VTP का स्टेटस भी चेक कर लीजिए। तो यहाँ पे शो VTP स्टेटस करके आएगा, इसके लिए डू यूज़ करना पड़ेगा, do show VTP status. अब देखेंगे यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, कॉन्फ़िगरेशन रिवीजन आ गया हमारा यहाँ पे, और VTP वर्जन में अभी टू यूज़ कर रहा हूँ। अगर आप देखेंगे यहाँ पे नंबर ऑफ एग्जिस्टिंग वीलैन, तो जो ऑलरेडी पाँच ऑलरेडी बने हुए थे, एक मैंने बनाया है, तो टोटल सिक्स वीलैन है। और VTP का ऑपरेटिंग मोड क्या आ गया, सर्वर मोड जो मैंने बाय डिफॉल्ट था और मैंने इसको चेंज भी करा, ठीक है ना। VTP का डोमेन इसने दिखा दिया मुझे A C dot O R G. बाकी प्रूनिंग मैंने अभी डिसेबल कर रखा है, VTP का टू मोड जो है ना मैंने डिसेबल कर रखा है, और ट्रैप जनरेशन मैंने डिसेबल कर रखा है, मैंने इसमें भी कोई छेड़छाड़ नहीं करी, ठीक है। अब मैं जाता हूँ सेम कॉन्फ़िगरेशन करता हूँ इधर भी क्लाइंट साइड पे। अब क्लाइंट साइड पर थोड़ा चेंजेस करना पड़ेगा मुझे, पहले तो मोड में चेंज करना पड़ेगा आपको। तो VTP पे आता हूँ मैं, एग्जिट मारता हूँ यहाँ से VTP। VTP के अंदर मुझे क्या करना है, तो मुझे डोमेन, सर डोमेन नहीं, पहले मुझे मोड सेट करना है। इसको आप ऊपर नीचे भी कर सकते हो, ऐसा कोई सीक्वेंस नहीं कि दपन भाई ने करा तो हमेशा यही करना है, आपकी मर्जी के हिसाब से आप कर सकते हो। तो पहले मोड सेट करता हूँ मैं क्लाइंट। अब जब मैं क्लाइंट डालूंगा तो अब इसने क्या बोला है कि device setting device to VTP client mode, तो क्लाइंट मोड पे इसने सेट कर दिया। अब उसके क्या करना है मुझे VTP डोमेन, तो डोमेन दे रहा हूँ मैं यहाँ पे A S D dot O R G, same domain देना है। अगर आप चेंज कर दोगे तो ये ब्रॉडकास्ट नहीं कर पाएगा, तो अपडेट नहीं कर सकता ये। एंटर मार दिया मैंने। अब दे दिया इसने कि नल से किस में डाल दिया इसको, यहाँ A S D dot O R G में डाल दिया। और फिर VTP जाता हूँ मैं, VTP पासवर्ड सेट करता हूँ मैं और वन टू थ्री फोर, ठीक है, एंटर मार देता हूँ मैं। तो मैंने यहाँ पे वीलेन का डेटाबेस का जो पासवर्ड है वो मैंने one two three four set कर दिया, ठीक है। अब चेक कर लेता हूँ do show VTP status, enter मारता हूँ तो दिख रहा होगा आपको, नीचे आता हूँ मैं तो यहाँ पे मैंने सेट कर दिया सारी चीज़ें। VTP का वर्जन टू यूज़ कर रहा हूँ मैं। उसके अलावा अभी कॉन्फ़िगरेशन रिवीजन जीरो आ रहा है यहाँ पे, इनिशियली स्टार्ट यहीं से होएगा ये। उसके बाद मैक्सिमम वीलैन जो सपोर्ट करता है two fifty five maximum VLAN support करता है। एग्जिस्टिंग वीलैन जो है वो छः वीलैन है। अभी ऑपरेटिंग ऑपरेटिंग मोड जो है क्लाइंट है, तो अब क्लाइंट के अंदर आप देखो, बना के देखो आप वीलैन ट्वेंटी, क्या दे दिया इसने, नहीं बना पाओगे आप। VTP VLAN configuration not allowed when device is in a client mode, तो आपने इसको क्लाइंट मोड पर डाल रखा है, इसकी वजह से वीलैन नहीं बना सकते। तो ये एक तो बेनिफिट हो गया हमारे vtp का कि अगर आप vtp सेट कर रहे हैं तो उस कंडीशन के अंदर क्लाइंट मोड अगर डाल दिया तो आप वीलैन क्रिएट नहीं कर पाएंगे। ये एक अच्छा कंट्रोल प्रोवाइड करता है आपके ब्रांच ऑफिसेस में कि कोई भी अनऑथराइज बंदा केबल लगा के वीलैन ना क्रिएट कर दे, ठीक है। अब उसके बाद जैसे मैं यहाँ पे जाता हूँ और यहाँ जाके अगर मैं अब मैं वीलैन क्रिएट करता हूँ तो दिख रहा होगा आपको वीलैन 20 नेम और मैनेजमेंट। अब जो मैंने करा है वो मैंने कहाँ करा है, डू शो वीलैन, तो दिख रहा होगा आपको 20 वाला भी बन गया है, 20 वाला बन गया। अब अगर मैं क्लाइंट में जाऊं, क्लाइंट में जाने के बाद डू शो वीलैन करूं मैं, तो अब इसने क्या करा है कि इसने अभी अपडेट नहीं लिया है, थोड़ा टाइम लगेगा, दोनों के बीच में कम्युनिकेशन होगा, ये ब्रॉडकास्ट में थोड़ा टाइम लेता है वो, और ऑटोमेटिकली फिर वो सिस्टम को अपडेट करना चालू कर देगा। तो ये जो है ना ये कॉन्फ़िगरेशन होती है। अब दिख रहा होगा यहाँ पे मेरे पास कंट्रोल है कि वीलैन जो है अपडेट नहीं हो पा रहा। अब अगर मान लो यहाँ पे मैं कोई भी कम्युनिकेशन कराता हूँ दोनों सिस्टम के बीच में, तो ऑटोमेटिकली पैकेट ब्रॉडकास्ट करना शुरू कर देगा और मेरा जो पैकेट है वो अपडेट हो जाएगा। ये कॉन्फ़िगरेशन थी आपकी vtp की। अब इसको थोड़ा सा आपको रिफ्रेश करना पड़ेगा, 2-3 बार आप करोगे तो थोड़ी देर में अपडेट हो जाएगा वो, ठीक है। थोड़ा टाइम लगेगा अपडेट होने में, पर वो ब्रॉडकास्ट मारेगा तो अपने आप अपडेट हो जाएगा। इसको आप मैनुअली भी कर सकते हैं। तो ये बेसिकली कमांड था vtp के थ्रू, जिसमें vtp के, आ, आपको कॉन्फ़िगरेशन करना है, सर्वर क्लाइंट सेट, सेट करना है, डोमेन सेट करना है, पासवर्ड सेट करना है, और उसके बाद कंट्रोल मिल जाएगा आपको अदर स्विचेस के ऊपर कि वो वीलैन ना बना पाए, आप यहाँ से बनाएं और ये ब्रॉडकास्ट अपने आप हो जाए। तो ये जो है पूरा ट्राई करना, ये मैंने आपको बेसिक रॉ कॉन्फ़िगरेशन करके दिखाई है मैंने आपको। ट्राई करना, प्रॉपर सेटअप करो, वीलैन क्रिएट करो एंड देन डू इट। मतलब ऐसे नहीं कि डायरेक्टली मैंने इसकी केबल लगाई दो स्विचेस के अंदर स्टार्ट कर दी, आप प्रॉपर नेटवर्क बना के करना, तो आई थिंक ज़्यादा आपको अच्छे आउटपुट आएंगे, ठीक है। इसके अलावा वन टू वन कोर्स करने के लिए फॉर्म देखा ऊपर चैट बॉक्स में जाके भर देना। अगर आप वीडियो अच्छी लग रही है तो लाइक करना मत भूलेगा, उन्होंने बताना कैसे लग रही है हमारी सीरीज़ आपको, और आपके कमेंट से बहुत मोटिवेशन मिलता है, तो प्लीज़ डालना मत भूलना आपका कमेंट इस वीडियो खत्म होने के बाद। इस वीडियो में इतना ही, thank you, have a nice day, take care, bye, good night, शबा खैर, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।